कि अधिया प्रेंट स्वागा थाब का मारे यूट्यूब चैनल में अज एक नई ख़बर आई है कि क्लास 10 और 12 का सिब्यस्ट का एक्जाम जो है उसका डेट डेक्लियर कर दिया गया है और आप जैसा कि देख सकते हैं इस टांट टाइम्स के विबसाइट के हम आया है और यहां पर लिखा हुआ है कि जो सिब्यस्टी पूर्ड का बचा हुआ है और इसके बाद आप देख सकते हैं कि कुछ है उन्होंने क्लियर किया है कि एक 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 कैसे होंगे और को सब्जेक्ट के होंगे उसे बार में भी बताया है तो जो क्लाश 12 के जो सब्जेक्ट बचे हुए थे ठीक है उसके एजाम करा जाएगी वही क्यों को सब्जेक्ट ठीक है जिसका मतलब आप जो एड्मिसर लेंगे कॉलेज में तो जिसका कुछ वेटेज राता है कुछ इसका फर्क पड़ता है कॉलेज एडमिसर में उन सारे सब्जेक्ट कराने के तैयारी की गई है टोटल जो है वो आपका 12 सब्जेक्ट है क्लास 12 में जो की कनेक्ट कराया जागा जुलाई 1 से लेकर जुलाई 15 के बीच में और इजक्ट किस दिन कौन सा इजाम होगा वो अभी बताया ने गया है वो कुछ दिन में जो है वेबसाइट पर आ जाएगा तो मैं आपको इसी चैनल के माध्यम साब लोगों बता दूँगा और एक बड़ी खबर यह कि क्लास 10 का जो एक्जाम है वो कीवल नौट इस दिल्ली में कराया जाएगी ठीक है तो कि लगबब जो है सारे कंट्रिम एक्जाम हो चुकी थी और जो कोर-कोर जो सब्जेक्ट था ठीक है और बाकी जो है यहां पर दिल्ली में कुछ है कम्यूनल वाइलेंस की कारण जो है कुछ एक्जाम नहीं हो पाया था इस वज़से जो है उसको खराई जाएगी तो कौन-कौन से वो सब्जेक्ट है जिसके एक्जाम हो गी क्लास 12 में और क्लास 10 में तो आप देख सकते हैं कि जो क्लास 10 में जो एक्जाम कराई जाएगी हूँ है हिंदी कोर्स A है हिंदी कोर्स B है English Course है English Language and Literature है Science है और Social Science है तो यह जो है टुटल इस है जिसका एक्जाम जो है करवाय जाए क्लास 12 में देख सकते हैं बिजनेस इटडी है जिऊग्राफी है हिंदी है हिंदी कोर है हिंदी एलेक्टिव है और फिर होम साइनस है सोचेयरोजी है प्यूटर साइनस उल्ड नीव है फिर इंफॉर्मेशन टेकनलोजी है फिर इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस नियू गर के ओल्ड गर के हैं तो फ्रेंड्स आपके पास जो है एक अच्छा सा टाइम है आपके पास पूरा जो है पूरा माई पूरा जून बचा हुआ करने के लिए तो काफी इनफ टाइम है आप लोग उम्मीद है आप अच्छा त्यारी कर पाएंगे तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना इंफॉर्मेशन था तो मिलें अगले वीडियो में लेकिन उससे पहले अगले वीडियो में अपने घर पे रहें और सुरचित रहें स्टे होम, स्टे सेफ